Hello everyone, you welcome to my channel MyEnglishBook. आज के वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आई हूँ SUPER TET का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर। फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं सिर्फ, अ, जो SUPER TET का क्वेश्चन पेपर था उसके सिर्फ इंग्लिश के जो क्वेश्चंस पूछे गए थे सिर्फ वही इंग्लिश के क्वेश्चंस मैं लेकर आई हूँ। पूरा पेपर मैं नहीं लेकर आई हूँ क्योंकि मैं अपने चैनल पे हमेशा इंग्लिश सब्जेक्ट से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन देती हूँ। तो इंग्लिश के जो क्वेश्चंस SUPER TET में प्रीवियस ईयर पूछे गए थे वो क्वेश्चंस मैं आपके साथ शेयर करूंगी। I know ये जो पीडीएफ है थोड़ा सा ब्लर है, फोटो थोड़ा क्लियर नहीं आ, आ रहा था, उसके लिए I am extremely sorry, लेकिन मैं सारी चीज़ें आपको बोलकर एक बार क्लियर कर दूंगी। तो SUPER TET का जैसे हमें इंग्लिश का सिलेबस पता है, उसमें ट्वेल्थ क्लास तक का इंग्लिश पूरा प्रिपेयर करना होता है, उसमें कहीं से कुछ भी पूछ लिया जाता है। तो इस वीडियो में मैं ना सिर्फ इन क्वेश्चंस को डिटेल में डिस्कस करूंगी बल्कि इसका पूरा एनालिसिस भी करूंगी कि कौन से ग्रेड से कौन सा क्वेश्चन पूछा गया है। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पर ये एक कॉम्प्रिहेंशन है और इस कॉम्प्रिहेंशन से जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं, अ, वन वन फोर क्वेश्चन नंबर एक सौ चौदह इससे रिलेटेड है, जिसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए रीजनरेटेड। और दूसरा भी इसी से रिलेटेड है जिसका करेक्ट आंसर मेरे अकॉर्डिंग, अ, टू हो सकता है, but I am not sure about it. उसके बाद ये दो क्वेश्चंस पूछे गए इस पैरा से। पैरा काफ़ी सिंपल है, कोई ज़्यादा डिफिकल्टी नहीं है इस पैरा में। उसके बाद यहाँ पे प्रोनाउन से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया है, वन शुड लव कंट्री। तो इसमें क्या आएगा, इसका करेक्ट आंसर होगा वन। जब भी आपके सेंटेंस में यहाँ पर वन लिखा हो और यहाँ पे प्रोनाउन पूछा गया हो तो यहाँ पर भी वंस ही आता है। I hope आपको ये क्लियर होगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का आंसर ऑप्शन थ्री हो सकता है। उसके बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर वन हंड्रेड एटीन की। तो ये डायरेक्ट इनडायरेक्ट से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया है। यहाँ पर एक सेंटेंस दिया गया है, एक्चुअली ये दिया गया है इनडायरेक्ट और इसका करेक्ट डायरेक्ट क्या होगा वो चूज करना है। थोड़ा सा उल्टा दिया हुआ है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है Atul informed his friend that he could make use of his bike while he was away. तो ये इनडायरेक्ट है, आपको इसका डायरेक्ट चूज करना है। तो इसका आंसर होगा थ्री।
अब यहाँ पे आपको एक सेंटेंस दिया गया है, he is intelligent enough to solve this sum. अब इसमें जो इन्होंने एनफ को अंडरलाइन किया है ये पहचानना था कि ये क्या है, एडवर्ब है, एडजेक्टिव है, प्रपोजिशन है या नाउन है। सो इसका करेक्ट आंसर है एडवर्ब। एडवर्ब हमेशा वर्ब के बारे में इंफॉर्मेशन देता है और इस सेंटेंस में जो एनफ है ये किसके बारे में इंफॉर्मेशन दे रहा है, ये इंटेलिजेंट के बारे में इंफॉर्मेशन दे रहा है। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 120 की। इसमें एक सेंटेंस दिया हुआ है, one sorry on the top of the hill lives a hermit. ये भी थोड़ा सा उल्टा दिया हुआ है, इसको हम ऐसे भी पढ़ सकते हैं, a hermit lives on the top of the hill. तो इसमें से हमें सब्जेक्ट को चूज करना था, तो इसमें सब्जेक्ट होगा अ हर्मिट। कैसे होगा सब्जेक्ट, क्योंकि हम किसके बारे में बात कर रहे हैं, कौन रह रहा है टॉप ऑफ द हिल पर, हर्मिट रह रहा है। इसका करेक्ट आंसर सॉरी सेकंड होगा hermit. On the top of the hill इसका करेक्ट आंसर नहीं होगा। उसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, हाइड की। इसमें जो पूछा गया है, सॉरी ये एक आपके पास एक सेंटेंस है, she hides her face for shame. तो इसमें जो है हाइड की पास्ट फॉर्म पूछी गई थी जो होगी एच आई डी हिड। ये एक सेंटेंस है how well she sings और लास्ट में खत्म हो रहा है ये एक्सक्लेमेशन मार्क पर। तो ये कौन सा सेंटेंस हुआ, डेफिनेटली ये हुआ एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस। उसके बाद जो क्वेश्चन है आर्टिकल से रिलेटेड क्वेश्चन है, काफी सिंपल आर्टिकल होते हैं, ए, एन और द, ये तीन हमारे पास आर्टिकल होते हैं। तो इसमें पूछा गया है कि कौन सा जो सेंटेंस है वो करेक्ट है अगर आर्टिकल रूल को फॉलो किया जाए तो। तो अब शुरू में जो सबसे पहला सेंटेंस है, he is an European citizen, ये गलत है क्योंकि भले ही यहाँ पर ई आया हुआ हो लेकिन ये यू का साउंड दे रहा है। फिर उसके बाद है एन वन रुपी नोट, ये भी गलत है। I donated an unit of blood, ये भी गलत है। यूनिट के साथ कौन सा आर्टिकल आएगा, यूनिट के साथ ए आर्टिकल आएगा। तो करेक्ट आंसर है an F I R was lodged against him. जब भी इस तरीके के वर्ड्स आए जैसे एफ आई आर या फिर एम ए, इनसे पहले कौन सा आर्टिकल आता है, इनसे पहले एन आर्टिकल आता है। तो ये क्वेश्चंस हैं जो सुपर टेट में पूछे गए थे English Subject के प्रीवियस ईयर में। तो आइए अब हम डीपली पढ़ते हैं कि सुपर टेट में कौन-कौन से टॉपिक से क्वेश्चन पूछे गए थे। तो यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है, मैंने ग्रेड भी लिखा हुआ है, लगभग कौन से ग्रेड तक के वो क्वेश्चन पूछे गए थे, उनका क्या लेवल था। तो यहाँ पे सबसे पहले हम टॉपिक्स की बात करते हैं। तो आर्टिकल से एक क्वेश्चन था जो मैंने आपको अभी बताया, जिसका आंसर एन एफ आई आर था।
पास्ट टेंस से क्वेश्चन पूछा गया था, हाइड की पास्ट फॉर्म पूछी गई थी। टाइप्स ऑफ सेंटेंस से क्वेश्चन पूछा गया था, एक्सक्लेमेटरी जिसमें लास्ट में एक्सक्लेमेशन मार्क था। सब्जेक्ट प्रेडिकेट से क्वेश्चन पूछा गया था जिसमें करेक्ट आंसर अहमिट था। एडवर्ब से क्वेश्चन था जिसमें एनाफ को अंडरलाइन किया गया था, नरेशन, प्रोनाउन, अपोजिट वर्ड। तो इन सभी टॉपिक से क्वेश्चन पूछा गया था। तो SUPER TET का एग्ज़ाम अभी शायद 2021 में कंडक्ट कराया जाएगा। तो ये मैंने आपको प्रीवियस जो इंग्लिश पार्ट का पेपर था मैंने उसका आपको एनालिसिस करके दिया है। अदरवाइज जो इसका सिलेबस है उसमें आपको इंग्लिश को कम्प्लीटली अच्छे से स्टडी करना है। क्लास ट्वेल्थ तक की इंग्लिश इसमें आपसे पूछी जाती है। और इन सभी टॉपिक से क्वेश्चन भी आप देख लीजिए, एक एक क्वेश्चन ही इन सभी टॉपिक से पूछा गया है। और यहाँ पे एक क्वेश्चन अपोजिट वर्ड से था जो पैराग्राफ से बिलोंग करता था और दो क्वेश्चन पैराग्राफ से बिलोंग करते थे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो so do not forget to subscribe the channel and do like this video.